नमस्कार फ्रेंड फ्रेंड आज हम लोग NCRTC वैकेंसी जो ओपन हुई थी, जिसमें आपने फॉर्म को फिलअप किया है या फॉर्म फिलअप करने के सोच रहे हैं, तो उसके सिलेबस के बारे में डिस्कस करेंगे। तो काफ़ी फ्रेंड, काफ़ी बच्चों को अभी जानकारी नहीं है कि इसका सिलेबस क्या है, तो ये सारा जानकारी आपको इस वीडियो में मिलने वाला है। और आप सभी से मैं कहना चाहूँगा फ्रेंड कि अगर आपने असिस्टेंट बोरिंग टेक्नीशियन में फॉर्म फिलअप किया हुआ है या आपके फ्रेंड्स या रिलेटिव कोई फॉर्म को फिलअप किए हैं, तो इसका पेपर जनवरी में होगा। और इसको देखते हुए फ्रेंड सिलेबस के अकॉर्डिंग एक एक क्वेश्चन को जो है उसमें डिस्कस किया गया है, बुक पीडीएफ तैयार की गई है, उसको आप लोग लेना मत भूलिएगा। या आपके फ्रेंड्स कोई हैं तो उनको बताना मत भूलिएगा कि हमारे चैनल पे सिलेबस के अकॉर्डिंग जो है असिस्टेंट बोरिंग टेक्नीशियन की बुक पीडीएफ तैयार की गई है, लिंक आप उनके पास शेयर करना मत भूलिएगा। या आपने फॉर्म को फिलअप किया तो आप लोग जरूर इसको एक बार लेकर पढ़ें और अच्छे से आप लोग जो है एग्जाम को करेक्ट कर पाएँ। तो फ्रेंड हम लोग देखेंगे NCRTC में जो सिलेबस है उसका सिलेबस का पैटर्न क्या है। क्वेश्चन बात की जाए तो इसमें जो सिलेबस के अकॉर्डिंग जो क्वेश्चन पूछे जाएंगे वो किस किस लेवल पे पूछे जाएंगे, तो ये सारा क्वेश्चन हम लोग इस वीडियो में डिस्कस करेंगे। तो फ्रेंड ये आप देख सकते हैं एग्जाम पैटर्न्स, ये आप, आप देख सकते हैं, ये दिया गया है पूरा, इसमें मेंशन किया गया है। तो ये क्वालिफिकेशन आप देख सकते हैं, इसमें डिप्लोमा, आईटीआई सभी के बच्चे इसमें एलिजिबल हैं, देख लीजिएगा। इसमें जो है मेंटेनेंस जो मैकेनिकल के बच्चे हैं 3 इयर्स का डिप्लोमा होता है, आप भी जानते हैं। सिविल के जो हैं, इलेक्ट्रॉनिक्स इंजीनियर के हैं और इलेक्ट्रिकल के हैं, वो सभी के यहाँ पे मेंशन किया गया। प्लस जो आईटीआई के बच्चे हैं जो टेक्नीशियन में आते हैं, इलेक्ट्रीशियन और देख सकते हैं इलेक्ट्रॉनिक मैकेनिक्स, और बात की जाए इसमें जो है यहाँ पर आप देख सकते हैं फिटर के जो बच्चे हैं, फिटर के लिए भी यहाँ पे आप देख सकते हैं, वेल्डर के लिए यहाँ पे, और एयर कंडीशनिंग एंड रिफ्रिजरेशन जो बच्चे हैं उनके लिए भी। तो ये सारा कुछ इसमें डिस्कस किया, डिस्कस किया गया है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं एग्जाम पैटर्न जो है मल्टीपल चॉइस ऑफ क्वेश्चन जो पूछे जाएंगे क्वेश्चन, वो आप जान लीजिए कि वो आपका 100 क्वेश्चन पूरा टोटल पूछा जाएगा, जिसमें से आपके जो है 50-50 करके डिवाइड किया गया है। 50 में आप ए कह सकते हैं और 50 में जो है आप लोग बी कह सकते हैं। तो इसमें से जो है दो पार्ट में किया गया है। तो ए पार्ट में जो पूछे जाएंगे क्वेश्चन वो दोनों के लिए आप ध्यान दीजिएगा, वो आपके जो क्वेश्चन पूछे जाएंगे यहाँ पर आप देख लीजिएगा, यहाँ पे मेंशन किया गया है। यहाँ पे 50 क्वेश्चन आपके पूछे जाएंगे पार्ट 1 में, जिसमें से जो है वन अपान थ्री का जो है इसमें 1 marks each one upon three marks will be dedicated for each wrong answer. मतलब इसमें जो आपके माइनस मार्किंग रहेंगे वो वन अपान थ्री के माइनस मार्किंग रहने वाले हैं। उसके बाद जो है आप देख लीजिए जो पार्ट ए में जो क्वेश्चन पूछे जाएंगे, जो किस मतलब जो जो सब्जेक्ट पूछे जाएंगे वो आप देख लीजिएगा। जनरल एप्टीट्यूड से, जनरल नॉलेज और कह सकते हैं general awareness, general science, mathematics, logical ability and reasoning, English, Hindi, computer अवेयरनेस, तो ये सभी पार्ट ए में पूछे जाएंगे, ठीक है। और बात की जाए तो पार्ट बी में जो पूछे जाएंगे वो आप देख सकते हैं, वो आपका क्या होगा, वो आपका जो सब्जेक्ट होगा वो पार्ट बी में मतलब 50 क्वेश्चन आपके सब्जेक्ट से पूछे जाएंगे। जैसे बात की जाए इलेक्ट्रॉनिक्स के हैं तो इलेक्ट्रॉनिक्स से पूछे जाएंगे, इलेक्ट्रीशियन के जो बच्चे हैं उससे पूछे जाएंगे, रेफ्रिजरेशन एंड एयर कंडीशनिंग से जो हैं उनके लिए 50 क्वेश्चन ट्रेड से पूछे जाएंगे, फीटर के जो बच्चे हैं उनके लिए 50, वेल्डर से जो है उनके लिए 50। तो ऐसे में आप कह सकते हैं 50-50 को डिवाइड किया जाएगा, ठीक है। उसके बाद आप देख सकते हैं इसमें भी जो है वही रूल्स इसमें दिया है। टोटल मार्क्स जो है 100 रहेंगे, टोटल क्वेश्चन जो पूछे जाएंगे वो भी 100 रहेंगे, वन अपान थ्री का रेशियो इसमें भी दिया गया है। तो ये सभी चीज़ इसमें मेंशन किया गया है। खासतौर पे जो आईटीआई बच्चे थे वो काफ़ी ज़्यादा कमेंट भी कर रहे थे कि सर इसका एग्जाम पैटर्न क्या है, तो आप लोग ध्यान दीजिएगा। इसमें जो है 50-50 को डिवाइड किया गया है, 50 ए 50 बी। आप ध्यान दीजिएगा बी में आपके जो ट्रेड रहेंगे ट्रेड से क्वेश्चन पूछे जाएंगे। ए में जो है आप ध्यान दीजिएगा हिंदी से लेकर जो है English, general awareness, general aptitude और उसमें जो है आप देख सकते हैं मैथमेटिक्स, कंप्यूटर अवेयरनेस, मतलब जो है जैसे आप कह सकते हैं कि डिप्लोमा के जो बच्चे हैं उनके लिए कंप्यूटर से भी क्वेश्चन पूछे जाएंगे। तो आप लोग ध्यान दीजिएगा। ये था जो है एग्जाम के बारे, मतलब एग्जाम पैटर्न, मतलब आप कह सकते हैं सिलेबस के जानकारी। तो आप सभी में लास्ट में कहना चाहूँगा कि आप लोग जरूर जो है अभी तक सब्सक्राइब नहीं की तो सब्सक्राइब कर लें और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। अगर आपके कोई फ्रेंड्स या आप लोग जो है असिस्टेंट बोरिंग टेक्नीशियन की प्रिपरेशन कर रहे हैं तो आप लोग के लिए कोई पीडीएफ बुक तैयार की गई है, उसमें सिलेबस के अकॉर्डिंग एक एक क्वेश्चन को उसमें डिस्कस किया गया है। आप लोग उस बुक को लेना मत भूलेगा, उसका लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया है। So thanks for watching and bye bye.